हेलो दोस्तों, क्या आप अपने चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ और काले निशानों को दूर करने के लिए घरेलू नुस्खा ढूंढ रहे हैं? तो दोस्तों, अब आपको और ज़्यादा भटकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आया हूँ जिसके इस्तेमाल से आप 10 साल पुराने झाइयाँ, दाग धब्बे के निशानों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, साथ ही चेहरे को गोरा, चमकदार और सुंदर भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस video के माध्यम से मैं आपको काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा कि आपको इस नुस्खे को किस तरीके से बनाकर अपने चेहरे पर इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों देखिए, इस नुस्खे को बनाना काफ़ी आसान है, साथ ही ये नुस्खा काफ़ी असरदार भी है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस नुस्खे को बनाने का तरीका क्या है और साथ ही इसे लगाने का तरीका किस तरीके से इसे लगाया जाता है। तो दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले जरूरत पड़ेगी एक खाली साफ सुथरे बाउल की। आपको एक साफ सुथरा बाउल लेना है। इस खाली बाउल में दोस्तों सबसे पहले जो चीज़ हम लेने वाले हैं वो दोस्तों दूध। दोस्तों हमें यहाँ पर दो चम्मच इसमें दूध के लेने हैं। दोस्तों दूध हमारे चेहरे के लिए काफ़ी अच्छा होता है। दोस्तों दूध हमारे चेहरे पर क्लींजिंग की तरह काम करता है। यह हमारे चेहरे के मैल, गंदगी और धूल मिट्टी को काफ़ी आसानी से रिमूव करता है। दोस्तों कच्चे दूध के इस्तेमाल से चेहरे पर बंद पोर्स खुलते हैं। साथ ही कच्चे दूध में विटामिन ई और सी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो चेहरे को ग्लो और जवान बनाते हैं। दोस्तों चेहरा बेहद खूबसूरत नजर आने लगता है। कच्चा दूध लेने के बाद दोस्तों अगली चीज़ जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं वह दोस्तों बेसन। दोस्तों यहाँ पर हमें इसमें आधा चम्मच बेसन का ऐड करना है। ध्यान से देखिए दोस्तों, सिर्फ इतनी सी मात्रा में आपको बेसन लेना है, आप इससे ज़्यादा बेसन इस्तेमाल ना करें। दोस्तों एक बार पेस्ट को लगाने के लिए सारी चीज़ें हमें इतनी मात्रा में लेनी होंगी, ठीक है। आधा चम्मच बेसन ले लिया है। दोस्तों देखिए, बेसन हमारे चेहरे पर scrub की तरह काम करता है। यह हमारे चेहरे के बंद पोर्शों को खोलता है, साथ ही चेहरे के छोटे-छोटे दानों को रिमूव करता है और चेहरे पर जितने भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें खत्म करता है। दोस्तों बेसन के इस्तेमाल से चेहरे से पुराने से पुराने दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ हमेशा के लिए रिमूव हो जाती हैं। बेसन हमारे चेहरे के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अब देखिए अगली चीज़ जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं वह दोस्तों चीनी पाउडर। दोस्तों मैंने यहाँ पर चीनी को मिक्सी की मदद से पीस कर तैयार कर लिया है। तो हम इसमें आधा चम्मच चीनी पाउडर ऐड करेंगे। चीनी पाउडर हमारे चेहरे के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। दोस्तों ये हमारे चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियों को रिमूव करता है। चीनी हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। चीनी के इस्तेमाल से चेहरे से दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ आसानी से रिमूव होते हैं। साथ ही चीनी में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो चेहरे को गोरा, जवां और सुंदर बनाता है। तीनों चीज़ें अच्छे से आपको मिक्स करनी है। तो दोस्तों इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
आपको इस पेस्ट को ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। दोस्तों, हम इस पेस्ट को ना तो ज़्यादा गाढ़ा बनाएंगे और ना ही ज़्यादा पतला बनाएंगे। तो इस तरीके से तीनों चीज़ें हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर ली है, ठीक है। अब इसके बाद हम इसमें आखिरी चीज़ जो ऐड करने वाले हैं वो दोस्तों Colgate का पेस्ट। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसमें थोड़ी सी मात्रा में Colgate का पेस्ट ऐड करेंगे। तो ध्यान से देखिए, सिर्फ इतनी सी मात्रा में आपको इसमें Colgate का पेस्ट लेना है। देखिए Colgate का पेस्ट क्या है कि हमारे चेहरे पर ठंडक का काम करता है। दोस्तों Colgate के पेस्ट की मदद से चेहरे से दाग धब्बे रिमूव होते हैं और Colgate का पेस्ट चेहरे को गोरा और सुंदर बनाता है। तो हम इन सारी चीज़ों को इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि सारी चीज़ें आपस में घुल जाए। आप ज़्यादा जल्दबाजी ना करें दोस्तों, काफ़ी अच्छे से आपको आराम से सारी चीज़ों को आपको मिक्स करना है जिससे कि पेस्ट हमारा अच्छा सा बन के तैयार हो और इसके इस्तेमाल से हम अपने चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ इन्हें आसानी से रिमूव कर सकें। अब देखिए जल्दबाजी करने से क्या होगा कि आप इस पेस्ट को अच्छे से नहीं बना पाएंगे और आपको इसका कोई भी अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। फिर आप बाद में कहोगे कि कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो आप क्यों ना धीमे धीमे और काफ़ी अच्छे से जितनी भी चीज़ें हमने इसमें ली हैं सारी चीज़ें आपको उतनी मात्रा में लेकर इस पेस्ट को अच्छा बनाना है और फिर अपने चेहरे पर इसे अप्लाई करना है। अभी देखिए हम आपको बताएंगे चेहरे पर इस पेस्ट को किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना होगा। तो देखिए सारी चीज़ें हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं, ठीक है। अब इस पेस्ट को दोस्तों ये लगाने का तरीका वो ये है, आप जो है रात को सोने से पहले अपने चेहरे को फेस वॉश से धोकर साफ कर लें, ठीक है। धोने के बाद दोस्तों आपको इस पेस्ट को उंगलियों की मदद से इस तरीके से लेना है और अपने चेहरे पर इस तरीके से इसे अप्लाई करना है। इस तरीके से आपको पूरे चेहरे के ऊपर इसे अप्लाई कर लेना है। दोस्तों अप्लाई करने के बाद आप इस पेस्ट को कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए इसी तरीके से लगा हुआ छोड़ दें। 15 से 20 मिनट के बाद आप इसे अपने उंगलियों की मदद से इस तरीके से गोल गोल हाथों से घुमाएं, इस तरीके से। देखिए इससे क्या होगा कि आपके चेहरे पर जितने भी मैल और गंदगी और बंद पोर्स हैं वो आसानी से रिमूव होंगे और आपके चेहरे पर जितनी भी मैल गंदगी जमा है वो काफ़ी आसानी से छूटेगी, ठीक है। इस तरीके से आपको गोल गोल scrub करते हुए आपको इसे सादा पानी से धोकर साफ कर देना है। दोस्तों इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के बाद आप अपने चेहरे पर कोई भी मॉइस्चराइजर क्रीम अपने चेहरे पर लगा लें। इस नुस्खे को हफ्ते में केवल 2 बार इस्तेमाल करने से ही आपका चेहरा काफ़ी गोरा, चमकदार और सुंदर दिखने लगेगा। आपके चेहरे के पुराने से पुराने दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ रिमूव हो जाएंगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, दोस्तों के साथ में शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में thank you जरूर लिख दें, जिससे कि हम आपके लिए और भी नए नए वीडियो लेकर आते रहें।